exam के अंदर बहुत सारे बच्चों को प्रॉब्लम ये आती है कि उनकी राइटिंग बिगड़ जाती है पेपर के टाइम, और एंड के एक घंटे के अंदर तो बहुत ही बुरी हो जाती है। तो एक तो ये प्रॉब्लम है। दूसरी प्रॉब्लम ये होती है उनको क्वेश्चंस के आंसर याद होते हैं और वो भी भूल जाते हैं या फिर आधे याद रह जाते हैं। तो इनके सॉल्यूशंस के ऊपर आज बात करेंगे अपन। तो होता ये है, फर्स्ट हमारा केस है कि राइटिंग बुरी आती है। तो होता ये है प्रॉब्लम इसके अंदर कि आपको क्वेश्चन पढ़ना है और आंसर लिखना है, तो प्रोसेसिंग थोड़ी सी धीरे हो जाती है ब्रेन की, ये समझें आप, है ना। तो इसके लिए क्या करना होता है, आप जाएं, क्वेश्चन पेपर पढ़ें और ब्लूप्रिंट जो है ना क्वेश्चन का तैयार कर लें। क्वेश्चन पेपर का ब्लूप्रिंट कैसे तैयार होगा, जैसे क्वेश्चन आपने पढ़ा, बड़े बड़े क्वेश्चन है ना, लॉन्ग वाले पहले क्वेश्चन पढ़े आपने, और आप क्या करेंगे उनके फॉर्मूलाज फॉर्मूलाज लिख लेंगे, उनके डायग्राम डायग्राम लिख लेंगे, बना लेंगे, और कुछ पॉइंटर्स जो मेन मेन पॉइंटर्स हैं वो लिख लेंगे। तो पॉइंटर हो जाएगा, डायग्राम हो जाएगा, फॉर्मूलाज हो जाएंगे। तो ये अगर आप पहले से ही कहाँ लिख लेंगे, रफ के अंदर लिख लेते हैं, ठीक है। तो रफ के अंदर लिख लेते हैं तो फायदा क्या होगा, आपको ये देर तक याद रहेंगे। दूसरी चीज, आ, आप जब लिखेंगे ना उन्हें तो क्या होगा, आपको पता है इस क्वेश्चन का आंसर ये है, पीछे लिखा हुआ है, तो एक कॉन्फिडेंस भी रहेगा, तो आपकी राइटिंग अच्छी आएगी। एक चीज। दूसरी चीज, भूल जाते हैं तो भूलने के ऊपर भी आपको ये ब्लूप्रिंट बना लेना है। उससे फायदा यही होगा कि आपको क्वेश्चन का आंसर पहले ही सबकॉन्शियस माइंड में आपने लिख दिया होगा, ठीक है, ब्लूप्रिंट के जरिए, तो आप आराम से पूरा का पूरा क्वेश्चन का आंसर लिख पाएंगे। ये दो टेक्निक्स हैं। एक और चीज़ रहती है, अगर आप छः से आठ घंटे प्रॉपर नींद लेके जाएंगे exam हॉल में तो ब्रेन अच्छा फंक्शनिंग करेगा। दूसरी चीज़, आपको तीन घंटे पहले उठना है exam के दिन, पेपर के exam होता है ना उसके दिन आपको तीन घंटे पहले उठना है, उसके अंदर रिवीजन करना है, ठीक है। प्रॉपर तीन घंटे अगर आपका रिवीजन हो गया तो आप अच्छा परफॉर्म कर पाओगे और चीज़ें याद रहेंगी लंबे टाइम तक, ठीक। तो ये टेक्निक्स थी कुछ जो आपको हेल्प करेंगे exam में। तो आप मेरे को कमेंट करके या मैसेज करके और भी चीज़ें हों, कुछ प्रॉब्लम आ रही हो तो पूछ सकते हो। बाकी thank you very much.